प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी के यशस्वी नित्रित्व में देश ने विकास के नितने प्रतिमान गड़े हैं अभूत पूर्व गती से विश्वस्तरिय इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्मान वब मजबूत होती कनेक्टिविटी ये नए भारत की नई पहचान है इंफ्रास्ट्रक्चर यानि लोगों के जीवन में आसानी इंफ्रास्ट्रक्चर यानि व्यापार कारोबार में आसानी इंफ्रास्ट्रक्चर यानि रोजगार के लाखों नए अवसरों का निर्मान और Infrastructure यानि तेज विकार तेजी से विक्सित होते भारत में जहां एक और Metro शहरी Connectivity को गती पदान कर रही है वहीं दूसरी और स्वदेशी वंदे भारत वर्ल्ड ग्लास Infrastructure के साथ लंबी यात्राओं को तेज वह आराम दायक बना रही है इसी श्रंकला में नजदी की शहरों के बीच तेज वह modern regional connectivity सुनिश्चित करने के उदेश से आज एक नए युग की शुरुवात हो रही है देश को पहली नमो भारत ट्रेन मिल रही है नमो भारत ट्रेन के पहले कोरिडूर का निर्मान कार्य दिल्ली, घाजियाबाद और मेरट के बीच 82 किलोमीटर के स्ट्रेच पर तेजी से चल रहा है ये साहिवाबाद घाजियाबाद, नोदी नगर और मेरट जैसे शहरों को तीवर गती से दिल्ली से जोड़ेगा इसी नेटवर्क पर 13 स्टेशनों के साथ मेरट में मेट्रो की सुविधाएं भी प्रदान की जाएंगी एक 180 किलोमीटर प्रति घंटे की डिजाइन स्पीड के साथ ये दिल्ली मेरट के बीच यात्रा में लगने वाले समय को तीन घंटे से घटा कर एक घंटे से भी कम कर देगा इस परियोजना की आधार शिला माननिय प्रदान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी द्वारा 8 मार्च 2019 को रखी गए पी-म गती शक्ती नैशनल मास्टर प्लान के अन्गूब इन नमो भारत ट्रेनों को रेल्वे स्टेशन दिल्ली मेट्रो एवं आयस बीटी जैसे अन्य याता याद प्रणालियों से भी जोडा जा रहा है 30,000 करोड की लागत से बन रही इस परियोजना से जनता के लिए रोजगार एवं व्यवसाय के नए अफसरों का स्रिजन होगा साथ ही विश्विस्तर ये शिक्षा, स्वास्त एवं आवास तक सुगम पहुँच भी सुनिश्चित होगी ये अत्याधुनिक नमो भारत ट्रेनिंग, टू बाई टू ट्रांसफर सीटिंग, लगज रैक, मोबाइल एवं लैप्टॉप चार्जिंग जैसी विशेश सुविधाओं से लैस है नमो भारत की अधिकतर प्रणाली जैसे की ट्रेन सेट, हाई स्पीड, वलासलेस ट्रैक का निर्मान, लेकिन इंडिया के प्रधान मंत्री जी के विजन के तहट भारत में ही किया गया है इस पूरे कॉरिडोर को जून दो हजार पट्रीस तक पूरा करने का लक्ष है केंवर एवं उत्तर प्रदेश की डवल इंजिन सरकार के तहट इस कॉरिडोर का 17 किलोमीटर लंबा प्रात्मिक खंड, सहिबाबाद से दुहाई दीपो के बीच निर्धारित समय से पहले बन कर तयार है जिसका उधाटन आज माननिय प्रदान मंत्री जी के कर कमलो द्वारा किया जा रहा है आईए मिलकर साक्षी बने इस एतिहासिक शनका